हेलो क्रेंट्स हम लोग प्रमोटेशन एंड काम्बिनेशन में फैक्टोरियल नोटेशन देखा हम लोगों ने और एक्स्पोनेंट निकालना देखा मैं यह क्या होता है तो यह कैसे होता देखी से सिंद्धेर क치를 कौरें वाइगे क्या होता है ez 649 ओपर लिए 4182-1 यह आप ऐसे झान्या देख़। यानि किसी भी natural number का जो factorial होता है उसकी value क्या होती है आप 1 से लेके सारे natural number को multiply करते चले जाएए कहां तक जाएए n तक या आप n से घटते चले जाएए और कहां तक multiply करते हुए एक तक यह होता है अब हम लोगों के सामने कभी कभी ऐसी situation आ जाती है कि हम लोगों के सामने 10 x 9 x 8 x 7 इस type का number हम लोगों के सामने दिखता है तो इस type के number में दिख्कत क्या है यह तो छोटा सा number लिखा है हमने अभी बात में बढ़ा करेंगे यह 10 x 9 x 8 x 7 ऐसा लगता है कि आगा 6 x 5 x 4 x 3 x 2 x 1 होता तो इसको factorial 10 लिख लेते हैं इसको इतना धोने की जरूरत ना पढ़ती है तो इस type के number के लिए हम लोग क्या करते हैं इसको factorial complete करने के लिए 6 x 5 x 4 x 3 x 2 x 1 अगर इससे multiply कर दें और जिस number से multiply क्या है उसी number से डिवाइड कर दें तो इसमें number में कोई change नहीं आया किसी संक्या में आप किसे भी number से multiply के लिए उसी number से डिवाइड कर दीजिए तो हमने क्या देखा हमको लगा कि इसको factorial पूरा करना है तो उपर वाला जो वह हो गया वह क्या हो गया आपका factorial 10 नीचे वाला क्या हो गया factorial 6 तो इस टाइब के numbers जो है हमारे सामने बहुत सारे आएंगे तो इस टाइब के एक number अपने पास है n into n-1 into n-2 into n-3 और यह कहां तक multiplication में है यह n-r plus 1 यहां तक multiplication में है एक एक गड़ता चला जा रहा है इसके बाद वाला number क्या होगा इस से एक कम करेंगे तो n-r अगला क्या होगा अगर यह सीरियल से मल्टिप्लाइब हो के वन तक होता तो हम लोग इसको क्या करते है से फाइक्टूरियल कम्प्लीट कर लेते हैं तो उसी विचार से हमने क्या किया जिस चीज की कमी थी यह माइनस आर प्लस वन के बाद एन माइनस आर आएगा एन माइनस आर के बाद एन माइनस आर माइनस वन आएगा उसके बाद एन माइनस आर माइनस तू डाट त्री इंटू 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 वन क्याकि फाइक्टूरियल कम्प्लीट करने के लिए इससे मल्टिप्लाइब कर दिये और जिससे मल्टिप्ला अब उपर लोगों का क्या बन गया इतना बढ़ासा जो नंबर था हमको ढोना था वो सीधा सीधा क्या हो गया फैक्टोरियल n और नीचे क्या हो गया यह चाहिए इदर से देखे N-R फिर N-R-1 यानि एक घटता हुआ कहां तक multiply है 1 तक यह इदर आप देखे 1,2,3 और कहां तक multiply है N-R तो N-R का factorial हो गया है यानि हम लोगों ने जो यह नंबर था हम लोगों का कि N into N-1 N-2 डाट-डाट N-R प्लस 1 इस बड़े से नंबर को हम लोगों ने क्या लिख दिया factorial N upon N-R का factorial हम लोगों ने कुछ जबरदस्ती कुछ नहीं किया है यह जहां तक था उस factorial complete करने के लिए पूरा multiply कर दिया और उसे से divide कर दिया तो इसी को बोला जाता है और सार्ट में लिखने के लिए N-P-R यह permutations है तो जब हम लोग permutations करेंगे अभी तो symbol की बात करी जा रही है जब हम लोग permutations करेंगे तो इस type के number ज्यादा मिलते हैं तो यह permutations से ही निकला है तो अभी उसको इतना ही देखिए कि एसको क्या बोला जाता है अपान अन-माइनस और का फैक्न इसको ए लिए ओर यह टूर सिंपल होगया पहला N P आप इसमें और की वैलू क्या होगी आप आर की baillow जोगी कि यह जीरो भी हो सकता है आर की यहां पर जीरो रखेंगे आर की बेलू जीरो हो सकती है और यह कि एन भी हो सकती है तो आर की बेलू जब जीरो रखेंगे तो एन पी जीरो हो जाएगा और यहां जीरो रखेंगे तो एक फैक्टोरियल एन अपान फैक्टोरियल यान इसकी बेलू वन हो जाएगी देख लेते हैं हम लोग यह वन फैक्टोरियल फैक्टोरियल एन इसकी बेलू क्या हो जाएगी यह यह ऑन हो सकता हुद्व के यह वन हो जाएगी यानि NP0 की value क्या होती है 1 होती है और R की value जब n रखेंगे इसको दुबारा लिख देता हूं इधर लोग ने क्या देखा जो NPR होता है वो क्या होता है symbol factorial N upon N-R का factorial और R की value क्या होगी हमेशा N से छोटी ही होगी और 0 से बड़ी या 0 के बराबर भी हो सकता है और अब आर इक्वल टू 0 अगर रखें तो यह क्या हो जाएगा एन पी 0 इक्वल टू फैक्टोरियल N अपान एन माइनस जीरो का factorial N से जीरो गया तो 0 ही रहे या नहीं रहेगा स्वारी एन का अपान एन का फैक्टोरियल क्या हो गया वण हो गया कि और इक्वल टू 1 एन रखा जाए आर की वेलु किसके बराबर हो जाए एन के तो यह क्या हो जाएगा एन पी एन और इसकी वेलु क्या हो जाएगा यद् säkotool एन आपान एन माइनस द एन का फैक्टोरियल ये क्या होगया एन अपान एन माइनस लिक्या हो जाएगा जीरो की वेलू क्या होती है 1 होती है तो n p n की value के आगे factorial n और n p 0 की value के आगे 1 तो n p r जो हम लोग define करते हैं factorial n upon n minus r का factorial कर दो हुआ है कि अग्यार एक अग्यार का सब्सक्राइब एक प्रद्द्द्द्द्द इसको ऐसे भी लिखा जा सकता सार्ड में पी एन और और इसकी वाहिरूज होती है दिए नीगेटिए होता है यहां पे जो होता है इसके होने हैंच लिए यह होता है चोहें बर्यायन से चोटी और जीरो होनी जीरो यह जीरो से बड़ी एक सिंबल हम लोग और डिफाइन करते हैं यही जो आपका है फैक्टॉरियल एन अपान एन माइनस आर का फैक्टॉरियल इसी में क्या हो जाता है फैक्टॉरियल आर से अगर नीचे में मल्टिप्लिकेशन भी मिल रहा है तो इसी कौँ लोग बोल देते हैं एनसे आर एमसे और एक्टॉरियल ए तो और एनर की वेलो क्या होगे निचरल नंबर होगी एन तो निचरल नंबर ..." आर की वेलो क्या होगी जूरो भी हो सकता है और यह वह ही कंडिशन 012 से लेके एंट तक तो दूसरा हो गया एंसी आर और इसको लिखते हैं कि सी एन आर या एन सी आर तो लोग ने सिंबल देखा एंसी आर और एंपी आर सिंपली क्या होता है सिंबल एक बार और लिख देता हूं कि एन पी आर इसको ऐसे भी लिखा जाता है पी एन और और इसकी वैलू क्या होती है एन का फैक्टोरियल है अपान एन माइनस आर का फैक्टोरियल अब जैसे बैलू कल केल्कुलेट करनी चली बोला जाए आपकी बैलू अब एक्टोरियल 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 एक्टोर तो कोई भी नंबर आपको दिया हो जैसे दिया जाए तो फाइब पी थरी तो फाइब पी थरी के बैलू निकालने के लिए क्या करेंगे उपर जो है उसका फैक्तोरियल आपान डिफ्रेंस का फैक्टोरियल यह फाइब माइनस तो फैक्तोरियल यहां कि आपका फैक्तोरियल अपान तो का फैक्तोरियल इसको आप आगे साव करेंगे यह सिंबल है अब हम लोग इस पर बेस्ट जो है क्वेस्टन देखते हैं पी वाले सिंबल पर ही यानि एन फी आर वाले सिंबल पर बेस्ट क्वेस्टन हम लोग लेते हैं अब हम लोग इस थे प्याइब देखते हैं है 53 इक्वल टो पी एन फूर है कि फाइंड एंट तो यह आपका लिखा क्या है है तो इन्टू पी फाइफ थ्री का मतलब क्या वहीं फाइफ पी थ्री क्योंकि जो एन फी आर होता है उसका उलोग ऐसे भी लिखते हैं पी एन कामा और यह दोनों चीज एक ही है और यह पी एन फोर यानि एन फी फोर आप हम लोग क्या करेंगे दिपनीशन से एन पी आर की बहुति बहुति क्या होती है एन का factorial upon n minus r ka factorial तो इसको open करेंगे तो यह क्या हो जाएगा 2 into 5 ka factorial upon 5 minus 3 ka factorial equal to open n ka factorial upon n minus 4 क्या करेंगे factorial cancel करने के लिए जो बड़ा होता है उसको जैसे factorial 10 upon factorial 7 आ गया जैसे हम रूमों का कहीं इस टाइब का factorial 10 upon factorial 6 तो यह factorial हटाने के लिए क्या करेंगे हम बड़े वाले factorial को open करना शुरू करेंगे और कहां तक करेंगे जब वो उसके बराबर नहों जाए फिर यह और यह कैंसल हो जाएगा जो बाकी बचेगा यह तो लोग क्या करेंगे इन का factorial बड़ा है तो इसको open करेंगे n into n-1 into n-2 into n-3 into n-4 तो n-4 का यह factorial आई से लिख देते हैं क्योंकि यहां पर हमको n-4 का factorial दिख रहा है कि यह और यह खतम हो गया और यह तू तू खतम यह फाइव into 4 into 3 into 2 into 1 equal to n into n-1 n-2 n-3 अभी हम लोगों का n solve नहीं हुआ आप देखे यह n n n n n के power 4 अगर multiply करेंगे तो यह fourth power equation बनेगी n के fourth power equation बनेगा तो हम लोग ज्यारा से ज़्यादा क्या सब्सक्राइब को सब्सक्राइब करते हैं पावर फोर्थ को उतना मलब कि टाइम टेकिंग होता है उसको सब्सक्राइब करना तो हम लोग एक इसमें ऐसा करेंगे multiply करके equation नहीं बनाएगे क्योंकि fourth power equation बनेगी तो फिर solve कैसे करोगे फिर लिंदी हो जाएगा तो हम लोग इसको एक देखते हैं इधर क्या है एक दो तीन 855 नमब्र मृटिप्लाई में हैं एक दो तीन चार यहां से एक को हटा देंगे बिस्थिकत को IPत नहीं किआ में कि ज़्यों अब अब लोग देखते हैं कि यहां पर जो सबसे बड़ा नमबर क्या है यहां पर जो सबसे बड़ा नमबर है वह है क्योंकि बाती तो n से घट रहे हैं और इधर क्या है सबसे बड़ा नमबर ये 5 है इधर क्या हुआ अगला नमबर क्या है एक घट गया तो यहां भी अगला नमबर एक घट गया फिर अगला नमबर उससे एक घट गया फिर अगला नमबर उससे एक घट गया तो यहां से हम क्या करेंगे, Compression, तो यह इसी पड़ेगा, हम लोग क्या करें, Compare कर लें, क्योंकि चार नंबर इधर Multiply में है, चार नंबर उधर Multiply में है और Pattern सेम है, एक-एक का डिफ्रेंस है, तो अगर हम compare करेंगे, तो N की Value क्या आएगी, 5 n-1 के जगा पर क्या होना चाहिए 4 n-2 के जगा पर क्या होना चाहिए 3 और n-3 के जगा क्या होना चाहिए 2 तो आप एक ही compression कर ले यही n की value दे देगा क्योंकि सारी compression से n की value वही आएगी यहां भी आप n की value 5 यहां से n की value निकालेंगे 5 यहां से एन की वेलू 5 यहां से भी एन की वेलू 5 तो कंप्रेजन करके यह लोगों ने देख लिया कि एन की वेलू क्या हो गई 5 क्यां बूल कि क्या होगों ने एं लुका ने एं लुका ने पॉस्य नूबर ट्मर गई फ्यूपन प्यूवर प्यूण ने देख लिए लिए न प्यूएं प्यूदिए प्यूद कंप्रों और आप न्यूद गई है एक वल्टू है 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 ट्वंटी इंटू है पी एन टू है फाइंड है एन एन की वेलू फाइंड करनी है मृट यह क्या लिखा है आपका यह एन पी फॉर इकॉल टू टू ट्वंटी इंटू एन पी टू यह अपना एक्वेश्ण है और हमको पता है कि जो एन पी आर होता है इसकी वेलू क्या होती है एर्ला है अपान और एन मायनस R factorial तो यहाँ पे वही लगा देंगे तो N P 4 यानि यह N का factorial upon N minus 4 का factorial 20 into यह N का factorial upon N minus 2 का factorial अब factorial cancel करने के लिए का करते हैं बड़े वाले factorial को open करते हैं तो यह N अगला क्या होगा N minus 1 अगला क्या होगा N minus 2 अगला क्या होगा N minus 3 अगला क्या होगा N minus 4 और घरते चला जाएगा तो N minus 4 का factorial पे हम लोगों ने क्या कर दिया उसको वही पड़े रहने देश्टाफ कर दिया नीचे N minus 4 का factorial हमको दिख रहा था 20 into इसको open करते हैं N into N minus 1 into अगला क्या आएगा N minus 2 जिसका factorial यही पड़ा रहने देते हैं N minus 2 नीचे दिख रहा था तो यह N minus 2 N minus 2 खतम यह N minus 4 N minus 4 खतम और हम लोग देखते हैं यह N into N minus 1 दोनों साइट से खतम तो यह क्या बचा N minus 2 into N minus 3 equal to 20 तो आप multiply करेंगे तो N के power 2 में बनेगा उसको easily solve कर लेते हैं तो हम लोग multiply करते हैं तो यह क्या हो जाएगा N से multiply करेंगा N square minus 3 N फिर minus 2 से multiply करेंगे minus 2 N plus 6 equal to 20 N square minus 5 N यह plus 6 इधर आएगा minus 20 तो minus 20 plus 6 minus 14 equal to 0 अब इसका factor कर लेते हैं N square minus 7 N plus 2 N minus 14 equal to 0 N minus 7 यहाँ से plus 2 कामल लेंगे N minus 7 equal to 0 एक break rate में आगे N minus 7 एक में आगे N plus 2 equal to 0 तो यहाँ क्या होगा यह into E equal to 0 है तो N minus 7 equal to 0 होगा या N equal to 7 यह भी हो सकता है कि N plus 2 equal to 0 तो N के value क्या है कि minus 2 तो minus 2 वाली value हम लोग क्या करेंगे नहीं लेंगे N equal to 7 क्योंकि negative value जो है negative value के लिए define नहीं है N हम लोग पहले जानते हैं कि यह क्या होना चाहिए natural number होना चाहिए उसके लिए define है negative number के लिए तो N minus 2 क्या हो जाएगा यह reject कर दिया जाएगा तो N की value क्या आ गई 7 आ गई question number 3 हम लोग देखते हैं 5 P R equal to 2 into 6 P R minus 1 find R R की value find करनी है तो सीधा सीधा क्या हम लोग N P R का formula लगाके open करेंगे और फिर factorial cancel करके फिर एक equation बनेगी R में फिर उसको solve करेंगे तो simply यही हम लोग तरीका बार बार अपनाते हैं तो N P R क्या होता है N P R यह N का factorial upon N minus R का factorial यह formula लगाएंगे हम लोग तो 5 P R को open करेंगे तो यह factorial 5 upon 5 minus R का factorial equal to 2 into यह 6 का factorial upon 6 minus R minus 1 का factorial तो यह factorial 5 upon 5 minus R का factorial तो यह हो गया है अब हम लोग फैक्टोरियल कैसे कैंसल करते हैं कि जो बड़ा फैक्टोरियल होता है उसको open करते हैं तो यहां factorial 5 बड़ा होगा कि 5 minus R का factorial बड़ा होगा 5 पूरे अपने आप में 5 factorial है और 5 minus R क्या है R की value कुछ भी होगी तो यह क्या होगा 5 से कम हो जाएगा तो यह factorial यह छोटा है यह बड़ा है इसको देख लेते हैं पहले तो हम लोग open करेंगे factorial 5 को तो इंटो फेक्टरल सिक्स अपान सेविन माइनस आर का फेक्टरियल तो उस हिसाब से हम लोग नहीं करेंगे इसको इसको इससे cancel नहीं कर पाएंगे लेकिन कर सकते हैं एक काम कर सकते हैं हम लोग अगर 7 minus R और 5 minus R के factorial को देखें तो यह 7 से R घट रहा है यह 5 से R घट रहा है तो 7 minus R बड़ा नंबर होगा तो 7 minus R को open करते जाएं कहां तक जाएं 5 minus R तक तो cancellation बन सकता है तो यह आपका क्या होगा फाइब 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 माइनस आर का फैक्टोरियल एकुल टू इन टू यह फैक्टोरियल इससे रहने देते हैं अब 7 minus R है तो इसको open करेंगे तो पहला क्या होगा 7 minus R अगला क्या होगा 7 minus R minus 1 अगला क्या होगा 7 minus R minus 2 और 7 minus R minus 2 पे ही जाके हम लोग क्या कर देंगे इसका फैक्टोरियल रुप देंगे क्योंकि 7 minus 2 यह 5 minus R का फैक्टोरियल दिखा है तो यह हो गया फैक्टोरियल 5 5 minus R का फैक्टोरियल इकुल टू इन टू 6 को 6 इन टू 5 फैक्टोरियल लिख देते हैं और 7 minus R 7 minus R minus 1 और यह 5 minus R फैक्टोरियल 5 minus R फैक्टोरियल चैंसल हो गया और यहां से 5 फैक्टोरियल 5 फैक्टोरियल खतम हो गया तो यह क्या आगे हैं आपका 7 minus R 7 minus R minus 1 एकुल टू 12 अब मल्तिप्लाई के दिए तो एक क्वाडिटिक बनेगा तो 7 से मल्तिप्लाई करेंगे तो 49 49 minus 7 R minus 7 फिर minus R से करते हैं तो माइनस 7 R plus R स्कॉयर प्लस R एकुल टू 12 यह क्या होगे R स्कॉयर माइनस 7 7 14 माइनस 14 प्लस 1 यानि माइनस 13 आर और यह बारा इधर आएगा तो घट जाएगा 49 से त्य हो जाएगा 30 से एकुल टू जीरो एक बार चेक कर देते हैं हम लोग फाइब पी आर इकुल टू इन्टू यह है तो फाइब फैक्टोरियल अपान फाइब माइनस और फैक्टोरियल 2 इन्टू 6 फैक्टोरियल अपान 6 माइनस और माइनस 1 फैक्टोरियल 5 यह वही है 2 इन्टू 6 फैक्टोरियल अपान 6 माइनस और प्लस 1 हो गया हम लोग क्या करेंगे यह 7 माइनस और का फैक्टोरियल है इसको ओपन करेंगे तो 7 माइनस और पहला टर्म होगा अगला टर्म 7 minus r minus 1 अगला term 7 minus r minus 2 तो यह 5 minus r का factorial इसको यह रहने देते हैं तो यह 5 minus r यह 5 minus r खतम 6 कौन लोगों ने क्या लिख दिया 6 into factorial 5 यह factorial 5 यह factorial 5 यह factorial 5 खतम यह 5 minus r यह 7 minus r into 7 minus r minus 1 cross multiply करेंगे तो equal to 12 49 minus 7 r minus 7 यह देखें आगो 49 मैनस 7 आप लोग जो माइनस आर से मल्टिप्लाइ करेंगे तो माइनस 7r मैं अब लस आड़ स्कॉर प्लस आड एक्वल तो तो ट्वैल आड़ स्कॉएर इस सेवन सेवनों के फुर्टीन मैनस थर्टीन और 49 से 12 अगा आई क्या है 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 अब सासर टती सेवं इकल टू जीरो यह हम लोगों का क्या आगया क्या आगया कर दो कि यहां पर दिक्कत हो रहे हैं क्योंकि यह फैक्टर नहीं बन रहा है तो आर की बैलू इंटीजर में आयेगी नहीं तो क्वेस्टन एक बार देख लेते हैं लोग फाइब पी आर इक्वल टू टू इंटू सिक्स पी आर माइनस वन तो यह सेवन माइनस आर और यह सेवन माइनस वन माइनस आर इसको इसमें कोई दिक्कत तो भी दिख नहीं रहा है यह सेवन माइनस आर है और यह सीधा सीधा के लिकर साथ से एक निकल जाएगा सिक्स माइनस आर एक्वल टू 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 तो मल्टिप्लाई करेंगे तो साथ से करेंगे फुट्टी टू माइनस सेवन आर माइनस सिक्स आर प्लस आर स्कॉर एक्वल टू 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 तो यह आर स्कॉर माइनस थर्टीन आर 52 से बारा गे 30 से एकल टू जीरो यहां फिर कैलकॉलेशन मिश्टेक हो रहा था हम लोग का यहां मल्टिप्लाई करने में तो इसको 7-R-1 था तो हम लोग multiply पता नहीं क्या mistake कर रहे थे तो यह 7 से गया 6 6-R हो गया और 7-R equal to 12 तो हम लोग दोबारा calculation किये तो यह equation बन रहा है अब यह factorization हो रहा है तो factorization नहीं हो रहा था इसलिए हम लोगों को पता चला कि mistake हो रहा है क्योंकि आर की value integer में आएगी नहीं अगर उसका factor नहीं बनेगा तो यहां factor हम लोग करें तो आज इसक्वायर माइनस 10R-3R यह प्लस होगा क्योंकि 42 इदर प्लस में है 12 इदर माइनस में आएगा तो माइनस 10R-3R प्लस 30 equal to 0 यहां से R common कर लेंगे तो R-10 यहां से minus 3 तो R-10 equal to 0 यहां से क्या आगया R-3 into R-10 equal to 0 तो R-3 को 0 करेंगे तो R-3 R-10 को 0 करेंगे तो R-10 अब हमको थोड़ा सा दिमाग लगाना है कि R की value अगर आप 10 ले लेते हैं तो यह 5P 10 हो जाएगा और जबकि हमको पता है कि NPR कब define है जब R की value N के बराबर या N से छोटी और 0 के बराबर या 0 से बढ़ी यानि R की value N से बढ़ी होगी तो NPR define ही नहीं होगा तो R की value अगर 10 हम लोग लेगे तो यह define ही नहीं होगा तो R की value 10 को क्याल करेंगे हम लोग reject कर देंगे तो R की value क्या लेंगे हम लोग R की value आ गई 3 इस condition को satisfied करते विए R की value क्या होगी 3 होगी क्वेस्टन नंबर फोर हम लोग लेते हैं यह कह रहा है कि 10 PR 10 PR इकल टो 5040 40 find R R की value find करनी है तो NPR हम लोग जानते हैं NPR क्या होता है कैसे define होता है N का factorial upon N minus R का factorial तो यह लगा कि open करते हैं पहले देखते हैं क्या होता है तो यह 10 का factorial upon 10 minus R का factorial इकल टू 5040 अब हम लोग अगर इधर क्या है तो यह हो जाएगा 10 minus R का factorial इंटू 5040 इकल टू 10 का यह 10 के factorial को देख लेते हैं क्या है 10 into 9 into 8 into 7 into 6 into 5 into 4 into 3 into 2 into 1 यह सो बी सेवें ट्विन ट्विन्टी यह होगा सेवें ट्विन्टी इंटू 7 into 8 into 9 into 10 कि इसको मल्टिप्लाइ करके हम लोग देख लेते हैं इससे डिवाइड करेंगे 5040 से तो यह हो जाएगा सेवन को आप इससे मल्टिप्लाइ करेंगे तो यह हो गया और इतना आपका बच गया तो यह जो 5040 जो होता है अगर अगर आपको याद रहे तो ज्यादा सही रहता है लेकिन कोई दिक्कत नहीं फैक्टोरियल सेवन इंटो सिक्स सेवन इंटो सिक्स इंटो फाइब इंटो फॉर इंटो फ्री इंटो वन यानि जो इसकी वैलू होती है फैक्टोरियल सेवन की वैलू यह सिधा सिधा होता है 5040 जो फैक्टोरियल सेवन की वैलू होती है वह 5040 तो फैक्टोरियल 10 को ओपन करेंगे 10 इंटो 9 इंटो 8 इंटो फैक्टोरियल 7 तो यह वैलू और यह वैलू के हो जाएगा सिधा सिधा होना चाहिए टेन टू नाइन इन्टू एट अब हम लोग क्या करें यहां पर टेन माइनस आर का फैक्टोरियल अब अब टेन माइन आर की वैलू तो हमको पता नहीं और वाले टर्म के वल इधर यह इतार तो आर वाली टर्म होने कि ओपें करें पर टर्म करें तो हम लोग यहां पर क्या कर सकते हैं आर की वैलू चेक करते कि आर की वेलु कितनी रखने पर ये हमारा आएगा ऐसे दिरके UP कि तो बहुत नहीं के तो ये ऐे वैलु है कितनी ये 720 यानि हमारा यहां से आगया 10 minus R का factorial यह 720 के बराबर है अब अगर हमको पता चल जाए कि 720 किसके factorial के value होती है यह factorial 6 की value होती है factorial 6 की value क्या होती है 720 तो compression कर देंगे तो 10 minus R का factorial यह equal to 6 का factorial तो जब compression करेंगे तो क्या जाएगा 10 minus R equal to 6 और यहां से R equal to क्या जाएगा R इधर आएगा 6 उधर जाएगा तो R equal to 4 तो हम लोग थोड़ा factorial 10 तक की value को थोड़ा क्या रखते है 2-4 बार कर लेते हैं तो ध्यान रहता है तो calculation easy हो जाता है तो यह 5040 को देखके हमको थोड़ा अंदाजा लग जाता कि यह factorial 7 की value लिखी है तो 10 into 9 into 8 into factorial 7 करके तुरंद cancel कर देते हैं उसके बाद फिर यहां सावर करने जाएगा है तो दिक्कत हो रही है अब 10 minus R का factorial equal to 720 अब 10 minus R के factorial को आप open करते चले जाएंगे तो R में equation बनेगा और कभी खतम नहीं होगा क्या पता R की value क्या है कहां तक open करना है दोनों साइड तो है नहीं कि आप cancel कर देंगे तो आपको यह चेक करना है कि इधर भी एक factorial लिखा है अगला क्रेस्टन वोग देखते हैं अगला क्रेस्टन वोग देखते हैं आप खाइब नंबर यह है एन माइनस वन पी थ्री एक्वल टू सॉरी कर रिएस्टो इस्टो एन पी फोर एक्वल टू वन इस्टो नाइन एन की value फाइंड करना है फाइंड एन तो फिर हम लोग वही काम करेंगे एन पी आर कि डिपनिशन के इसाब से फैक्टोरियल एन अपान एन माइनस आर का फैक्टोरियल इसी से ओपन करेंगे दूनों साइड तो ये क्या होगा एन माइनस ओन का फैक्टोरियल अपान एन माइनस ओन माइनस त्री का फैक्टोरियल is to यह factorial n upon n minus 4 का factorial equal to 1 is to 9 यह क्या होगा आपका n minus 1 का factorial a n minus 4 factorial is to n factorial upon n minus 4 factorial equal to 1 is to 9 अब हम लोग factorial cancel करने के लिए क्या करते हैं जो बड़ा factorial होगता है उसको उपन करते हैं तो इधर यह n minus 1 है इधर n minus 4 है तो n minus 1 का मतलब n से 1 निकाला गया है n minus 4 का मतलब n से 4 तो यह बड़ा है तो इसको open करेंगे तो यह क्या होगा है n minus 1 अगला क्या होगा इसे एक कम यानि n minus 1 minus 2 sorry n minus 1 minus 1 यानि n minus 2 अगला क्या होगा n minus 3 अगला होगा n minus 4 तो उसको हमने वहीं पर रोग दिया पान n minus 4 factorial is 2 इसको भी open करेंगे तो यह n n minus 1 n minus 2 n minus 3 और n minus 4 को पहुंशतने के बाद रोग दिया हम लोगों ने क्योंकि n minus 4 इधर देख रहा था equal to 1 is to 9 यह n minus 4 n minus 4 कतम यह यह कतम आपका क्या आगा n minus 1 इंटो n minus 2 इंटो n minus 3 यह रेशियो है इसका मतलब इसको डिवाइड कर दीजिए इस 2 यह है इसका मतलब n into n minus 1 n minus 2 n minus 3 equal to 1 by 9 इसका मतलब होता है कि a y b equal to c by d यह तो पता यह रेशियो होगा और यहां पर क्या हो सकता है n minus 3 n minus 3 कतम n minus 2 n minus 2 कतम और क्रास मल्टिप्लाई कर देंगे तो यह क्या हो जाएगा 9 into n minus 1 equal to n into n minus 1 sorry यह n minus 1 भी खतम था n के वेलू सीधी सीधी के आ नाइन यह step करने की जरूरत नहीं है यहां n minus 1 भी खतम है तो n की वेलू सीधे सीधी के आगी 9 अपुर्ण्स मिआ कर तो 9P5 9P5 plus 5 into 5 into 9P4 equal to 10PR find R तो सीदा-सी सीदा हमारा उसी सिंबल NPR पे बेस्ट सारी question है तो open करते हैं NPR का मतलब क्या होता है N का factorial upon N-R अब इसको देखते हो यह क्या है 9 का factorial upon 9 minus 5 का factorial plus 5 into तो 9 का catorian upon 9 minus 4 का catorian equal to 10 का catorian upon 10 minus R का catorian अभी catorian 9 है और नीचे catorian 4 होगा तो इसको ओपर करेंगे 9 into 8 into 7 into 6 into 5 into factorial 4 पे स्टाफ कर देंगे क्योंकि नीचे प्लस फाइब इंटू । यह उपर फैक्टूरियल 9 है इधर फैक्टूरियल f5 आएगा तो फैक्टूरियल 9 का अमलोग open करते जाएंगे कहां तक 5 तक और 5 के फैक्टूरियल पे रोग देंगे क्योंकि नीछे 5 पाइब का कैक्टूरियल है 10 का फैक्टोरियल पां 10 माइनस R का फैक्टोरियल यह यह खतम यह 5 प्लस 9 इंटो 8 इंटो 7 इंटो 6 इंटो 5 अब फैक्टोरियल 10 को अगर आप उपन करें तो यह क्या होगा 10 इंटो 9 इंटो 8 इंटो 7 इंटो 6 इंटो 5 इंटो 4 इंटो 3 इंटो 2 इंटो 1 अपन 10 माइनस R का फैक्टोरियल 9 इंटो 8 इंटो 7 इंटो 6 इंटो 5 दो बार लिखा है तो यह क्या हो जाएगा 2 टाइमस होई हो जाएगा 9 इंटो 8 इंटो 5 और 10 10 x 9 7 6 5 4 3 2 1 10 minus r factorial दोनों साथ से 9 x 8 x 7 x 6 x 5 9 x 8 x 7 x 6 x 5 इतना क्या हो गया कैंसिल हो गया इधर क्या बचा दो बचा और उधर क्या बच रहा है कि फुट्टी इंटू 6 2 4 0 अपन 10 minus r का factorial क्रास मल्टिप्लाइ करेंगे तो यह दो से इसको आप कतम कर दिए तो यह 120 हो गया 10 minus r का factorial आपका आगया 120 अब इधर भी factorial है अगर इसको भी किसी का factorial बना लिए तो फिर तो दूनों की equate कर दें तो 120 किसका factorial होता है 5 4 23 62 120 यह factorial 5 होता है तो यह 10 minus r का factorial आपका factorial 5 के बराबर हो तो comparison करेंगे तो 10 minus r को भी 5 के बराबर होना चाहिए यहां से r के बेलो की आएगी 5 कि एक और question हम लोग लेते हैं सेवेंथ नंबर कि यहां है फिफ्टी शिक्स पी आर शिक्स 56 पी आर प्लस शिक्स है इस तो फिफ्टी फोर पी आर प्लस थ्री तीज थर्टी एट डबल जिरो इस टूँए टूँए फिर वही करना है आपको एन पी आर की डिफिनिशन से ओपन करना है सबसे पहले स्टेप तो यह होगा एन पी आर एकुल टू एन फैक्टोरियल अपान एन माइनस आर फैक्टोरियल तो यहां पे लगाते हैं फिर प्रित्ते क्या करना है तो यह उपर हो गया आपका फिफ्टी सिक्स का फैक्टोरियल अपान फिफ्टी सिक्स माइनस यह क्या है आर प्लस सिक्स इसका फैक्टोरियल हो जाएगा इस टूपर फिफ्टी फॉर का फैक्टोरियल अपान फिफ्टी पोर माइनस आर प्लस 3 इसक एक टूरियल एक टूर तीस आठ डबल दिविश्टू ओन यह वह गया फैक्टॉरियल 56 56 माइनस आर माइनस 6 तो यह क्या हो गया 50 माइनस आर हो गया यह यह 54 का फैक्टॉरियल यह 51 माइनस सारी 51 माइनस आर का फैक्टॉरियल 54 माइनस आर माइनस 3 तो 54 से 3 जाएगा तो 51 51 माइनस आर का फैक्टॉरियल 308 001 अब हम लोग कि यह रिश्यो में लिखाया तो इसको ऐसे लेग लेते है 56 ka फैक्टॉरियल अपान 50 माइनस आर का फैक्टॉरियल अपान यह 54 का फैक्टॉरियल अपान 51 माइनस आर का फैक्टॉरियल तो 3 0 8 001 अब हम लोग इसको कैसे शाल करते हैं यह ऐसे रहेगा और दो यह क्या होगा पलट के multiply हो जाएगा तो यह बजाएगा 56 का factorial कि अपान तो फिप्टी माइनस आर का factorial इंटू 51 माइनस आर का factorial अपान ये 54 फैक्टूरियल 308 001 अब हम लोग तोड़ा इसमें देखते हैं यह 56 इंटू 55 इंटू 54 का फैक्टूरियल कर देंगी क्योंकि 54 का फैक्टूरियल इधर यह 51 माइनस आर है इसको ओपन करेंगे तो 51 माइनस आर और अगला क्या होगा 51 माइनस आर माइनस वन तो हो जाएगा 50 माइनस आर तो इसको भी ओपन करते हैं यह 51 माइनस आर और अगला हो जाएगा 51 54 54 ते खतम हो गया यह 51-1 यानि 50 50-R 50-R खतम हो गया आपका क्या बचा आपका 56 इंटो 55 इंटो 51-R इकल टू 308 00 यहां से आपका आगया 51-R इकल टू 308 00 अपान 55 इंटो 56 तो इसको आप डिवाइड कर लीजिए पहले 55-56 को मिल्टिप्लाई कर लेते हैं जीरो एट जीरो 3080 तो यह क्या आगया 51-R एकल टू 308 00 अपान 3080 तो यह कितनी बार जाएगा 10 टाइम्स तो यहां से आगया 51-R इकल टू 10 और आर इधर जाएगा तो पॉजिटिव होगया दस होदे जाएगा तो घट जाएगा तो आइकल टू 41 क्वेस्टन नमर एट देखते हम लो लिए 2N plus 1 PN minus 1 2N plus 1 PN minus 1 is 2 2N minus 1 PN minus 1 इकल टू 3 is to 5 find N फिर इसमें कुछ नहीं करना है वहीं करना है N P R क्या होता है फैक्टोरियल N upon N minus R का फैक्टोरियल तो सबसे पहला काम तो पहर ही लेते हैं तो यह बजाएगा 2N plus 1 का फैक्टोरियल upon 2N plus 1 minus N minus 1 इसका फैक्टोरियल इस तो 2N minus 1 का फैक्टोरियल upon 2N minus 1 minus N minus 1 का फैक्टोरियल 3 is to 5 यह क्या होगे आपकर 2N plus 1 फैक्टोरियल 2N plus 1 minus N plus 1 ऐसे देख लेते हैं यह हैं लिखा है 2N plus 1 minus N plus 1 फैक्टोरियल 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 अपान यह क्या होगा यह लिखा है 2N minus 1 minus N plus 1 यह 11 का फैक्टोरियल तो नीचे क्या बचा सिधा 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 N फैक्टोरियल इकल तो 3 is to 5 अभी हम लोग ऐसे लिख लेते हैं 2N plus 1 का फैक्टोरियल अपान N plus 2 का फैक्टोरियल अपान यह 2N minus 1 का फैक्टोरियल अपान N का फैक्टोरियल एक्टो 3 by 5 और आपको यह कहीं पे लिखा हो A by B equal to C by D तो आप क्या करते हैं इसको A by B into D by C यह ऐसे रहता है यह पलट के मल्टिप्लाई हो जाता है तो यह आपका आजाएगा 2N plus 1 factorial upon N plus 2 factorial into N factorial upon 2N minus 1 factorial equal to 3 by 5 अब क्या करेंगे हम लोग फैक्टोरियल का कैंसलेशन करेंगे जो बड़ा फैक्टोरियल होगा उसको open करेंगे N plus 2 को open करते N तक जाएंगे और 2N plus 1 को open करके 2N minus 1 तक जाएंगे तो 2N plus 1 को जो open करेंगे आप तो पहला क्या होगा 2N plus 1 अगला क्या होगा 2N plus 1 minus 1 अगला क्या होगा 2N plus 1 minus 1 अगला टू क्या होगा minus 2 तो यह 2n plus 1 minus 2 यह basically क्या लिखाया है इसको यही पर रोब देते हैं क्योंकि हमको यह दिख रहा है यह 2n minus 1 का factorial और यह factorial n n plus 2 को open करेंगे तो n plus 2 पहला ट्रम अगला ट्रम n plus 1 अगला ट्रम क्या होगा n का factorial इसको पढ़ा रहे हैं देते हैं 2N-1 का factorial 3 by 5 2N-1 का factorial 2N-1 का factorial N का factorial N का factorial यह पतम हो गया आपका यहाँ पे क्या बचा यह 2N प्लस 1 और यह 2N अपन N प्लस 2 इंटू N प्लस 1 equal to 3 by 5 अब इसमें आपको push नहीं करना है कि बच्वाद quadratic solve कर लेना है बस multiply करके cross multiply करें तो क्या हो जाएगा 5 इंटू 2N प्लस 1 इंटू 2N equal to 3 इंटू N प्लस 2 2N प्लस 1 यह 10N into 2N plus 1 equal to 3 N square plus N plus 2N plus 2 20N square plus 10N equal to 3N square plus 3N plus 6N plus 6 20N square 20N square 20N square 3N square plus 9N plus 6 अब 3N square इदर आएगा तो 20N square minus 3N square plus 10N minus 9N equal to 6 17N square 17N square plus N minus 6 equal to 0 calculation उंको एक बार फिर से चिक करना पड़ेगा क्योंकि यह थोड़ा जीब टाइप का आ रहा है इसका फाइक्टर नहीं कर रहा है इकल तो 10N 2N plus 1 N square plus N plus 2N plus 2 20N square plus 10N equal to 3N square plus 3N plus 6N plus 6 3N square इदर जाएगा यह 17 N square और यह plus N minus 6 यहां से जो N की वैलू आएगी acceptable वैलू नहीं होगी यह इसलिए कहीं पर mistake हुआ है कहां पर हुआ है पर उसे कर लेते हैं हैं यह सार्ट में यह 2N plus 1 factorial अपान यह लिखा है और H2 यह कहा था 2N minus 1 8 2N minus 1 P N तो इसको भी लिख लेते हैं यह 2N minus 1 factorial अपान 2N minus 1 minus N factorial into N factorial यह 2N minus 1 factorial अपान N minus 1 factorial into N factorial तो यह 2N plus 1 अपान N plus 2 अपान 2N minus 1 2N minus 1 P N के वेलू क्या होगी 2N minus 1 factorial अपान 2N minus 1 minus N यह फाल तो लिख दिया N P R क्या होता है N factorial अपान N minus R factorial तो यह 2N plus 1 अपान N plus 2 का factorial अपान 2N minus 1 और यह यहाँ पे mistake होगा है यह क्या है N minus 1 का factorial है यहाँ पे गलती होई थे हैं लोगों से अप तो 2N plus 1 factorial अपान N plus 2 factorial इंटो यह पलट के multiply होगा N minus 1 factorial अपान 2N minus 1 factorial इकल टो 3 by 5 अप 2N plus 1 को open करेंगे तो यह होगा 2N plus 1 अगला क्या होगा एक इससे कम यानि 2N अगला क्या होगा एक इससे कम तो यह 2N minus 1 का factorial यहीं पे इसको रोप दिये और यह N minus 1 factorial को ऐसे ही रहने दिया 2N minus 1 factorial इसको ऐसे लिए अब N plus 2 को open करेंगे तो पहला नमबर N plus 2 अगला N plus 1 अगला N तो इसको भी यहीं पे रोप दिया सारी N पे नहीं रोकेंगे क्योंकि ऊपर N minus 1 है तो इसको N minus 1 पे रोकेंगे अपन N plus 2 N plus 1 इकल तो 3 भाई 5 अब इसको आप जो है multiply कर लिजे तो यह होगा 10 इंटू 2N plus 1 cross multiply करेंगे तो 5 इंटू 2 10 इंटू 2N plus 1 इकल तो 3 इंटू N plus 2 N plus 1 यह होजाएगा 20N plus 10 इकल तो उदर करेंगे तो 3 N square plus N plus 2N plus 2 तो यह होगा 3N square plus 9N plus 6 equal to 20N plus 10 इसको आगे बढ़ाएगे तो यह होगा 3N square और 20 इधर आएगा तो minus 11 बचेगा और यह minus 10 plus 6 यह आपको आएगा minus 4 equal to 0 अब इसका factor करेंगे तो 12 और 1 आएगा इसी को solve करना है यानि 3N square minus 11 N minus 4 equal to 0 3N square minus 12 N plus N minus 4 equal to 0 3N common करेंगे तो N minus 4 plus 1 common करेंगे N minus 4 equal to 0 3N plus 1 into N minus 4 equal to 0 तो N minus 4 equal to 0 करेंगे तो N की value क्या आगई 4 और इससे क्या आएगा 3N plus 1 को 0 करेंगे तो N की value fraction में आएगी negative वो acceptable नहीं हो तो N की value क्या होगे आपकी फोर होगे तो इसके बाद 3-4 question और है वो हम लोग देखेंगे फिर अपने सिंबल N C N पर आएंगे और फिर N C N वाले सिंबल पर based question हम लोग देखेंगे ओके तो इतना ही रखते हैं thanks for watching